मध्य प्रदेश में सतना से आ रही यात्रियों से भरी एक बस हादसे का शिकार हो गई। बस बेकाबू होकर बाणसागर नहर में गिर गई। हादसे की खबर मिलते ही प्रशासन मौके पर पहुंच चुका है, जहां सहज बचाव कार्य जारी है और इस घटना में 38 शव निकाले जा चुके हैं। इसके अलावा अन्य लोगों की छानबीन जारी है। सतना आ रही यात्रियों से भरी एक बस हादसे का शिकार हो गई है। बस बेकाबू होकर बाणसागर की नहर में गिर गई है और उसमें सवार यात्री नहर के पानी में लापता हो गए हैं। लिलजी बांध की तर्ज पर हुए इस हादसे की खबर मिलते ही प्रशासन की टीम राहत एवं बचाव कार्य के लिए लिलजी बांध की तर्ज पर हुए इस हादसे की खबर मिलते ही प्रशासन की टीम राहत एवं बचाव कार्य के लिए मौके पर पहुंच गई है। क्रेन के जरिए बस की तलाश की जा रही है, जबकि यात्रियों की खोज के लिए गोताखोरों की टीम को लगाया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हादसे पर गहरा दुख व्यक्त करते हुए राहत कार्य में तेजी लाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने पीएम आवास वितरण का अपना कार्यक्रम भी स्थगित कर दिया है। जानकारी के मुताबिक सीधी से सतना के लिए मंगलवार की सुबह 8:20 पर रवाना हुई जवलानाथ रास्ते में ट्रक से पासिंग लेते वक्त बस का पिछला पहिया फिसला और बेकाबू होकर बस बाणसागर की चालू नगर में जा गिरी। बताया गया कि नहर में पानी लबालब भरा हुआ था और पानी का बहाव भी तेज था। बस और उसमें सवार यात्री नहर के पानी में समा गए। बताया जाता है कि 32 सीटर बस में 38 टिकटें सीधी से बुक हुई थी। हालांकि 4 यात्री तैरकर अपनी जान बचाने में कामयाब हो गए हैं। घंटों तक चली मशक्कत के बाद एसडीआरएफ और गोताखोरों की टीम ने नहर में डूबी बस की तलाश कर ली। नहर से 32 शव भी निकाले जा चुके हैं। शवों को एम्बुलेंस से संजय गांधी मेडिकल हॉस्पिटल भेजा जा रहा है। बस लगभग 80 किलोमीटर का सफर तय कर चुकी थी। इस दौरान बस चुरहट और रामपुर नेकी जैसे कस्बों से भी गुजरी थी। लिहाजा आशंका जताई जा रही है कि यात्रियों की संख्या ज़्यादा भी हो सकती है। कमलेश्वर सिंह नामक शख्स की इस बस की फिटनेस 12 मई 2021 तक वैध बताई जाती है। हादसे की खबर मिलते ही Rewa zone IG Umesh Jog, DIG Anil Singh Kushwaha.
मेरे प्रिय बहनों और भाइयों, आज हम बड़े उत्साह से 1,10,000 घरों में गृह प्रवेश का कार्यक्रम संपन्न करने वाले थे, लेकिन सवेरे 8 बजे ही मुझे ये सूचना मिली सीधी जिले में बाणसागर की नहर में शारदा पाटन करके गांव है, वहां यात्रियों से भरी एक बस गिर गई। बाणसागर की नहर काफ़ी गहरी है। हमने तत्काल बांध से पानी बंद करवाया, राहत और बचाव दलों को रवाना किया। कलेक्टर, एसपी, एसडीआरएफ की टीम वहाँ है, हाइड्रा, क्रेन, सारे संसाधन पहुँचे हैं। बस निकालने के प्रयास हो रहे हैं। एम्बुलेंस, डॉक्टर, बाकी सारी व्यवस्थाएं वहाँ की हुई है। और हमारी भरसक कोशिश ये है कि हम अपने भाई बहनों को बचा पाएं, लेकिन ऐसी परिस्थिति में मेरा भी पूरा दिमाग, शरीर, मन, बुद्धि और आत्मा उन्हीं यात्रियों में लगी हुई है। इसलिए आज कार्यक्रम करना उचित नहीं होगा। मैं भी तुरंत यहाँ से राहत और बचाव कार्य करने वाली टीम के संपर्क में 8 बजे से ही हूँ, लगातार उन्हीं के संपर्क में रहना चाहता हूँ। 7 साथी बचाए जा चुके हैं जो निकल गए थे पहले। कोशिश ये है कि अपने भाई बहनों को सुरक्षित बचा पाएँ। और मेरी आप सबसे भी प्रार्थना है कि आप अपने अपने स्थान पर भगवान से ये प्रार्थना कीजिए कि सुरक्षित वो निकले आए। आज का कार्यक्रम हम स्थगित करते हैं, इसको फिर और किसी अवसर पर करेंगे। धन्यवाद।
में सीधी से सतना जा रही एक बस नहर में गिर गई है। दुखद क्षण है। वहां पर सभी अधिकारी पहुंच गए हैं, कलेक्टर, एसपी समेत। बस लोकेट भी हो गई है। 4 लोग जो थे वो तैर के निकल आए हैं, लेकिन अभी वहां पर जो हिटैची वगैरह की मशीनें हैं वो सारी बुला ली गई हैं। थोड़ी देर में स्थिति साफ होगी।
जो लोग थे उन्हें अस्पताल में अभी भेज दिया है। पूरा प्रशासन वहां पर है। मुख्यमंत्री जी समेत सभी उस घटना पर लगातार बातचीत कर रहे हैं, नजर रखे हुए हैं।
क्या आपका बिजनेस नहीं चल रहा? क्या आपके पास कोई ग्राहक नहीं आ रहा? तो घबराइए मत, टोमिंडर ऐप आपको रोज़गार की 100% गारंटी देता है, साथ ही सर्विस भी, वो भी घर बैठे। अगर आप किसी प्रकार के सर्विसमैन हैं, जैसे electrician, plumber, carpenter, fridge repairer, AC repairer, washing machine repairer, mechanic वगैरह, तो आप टोमिंडर ऐप में सर्विस प्रोवाइडर में रजिस्टर हो जाइए और उसके बाद आप भी पैसा कमाइए, वो भी हर बुकिंग पर। तो डाउनलोड कीजिए अभी टोमिंडर ऐप। साथ ही अगर किसी व्यक्ति को किसी भी प्रकार की सर्विसेज की आवश्यकता हो तो यूज़ एज कस्टमर में लॉगिन कीजिए और घर बैठे पाएँ हर प्रकार की सर्विसेज। तो सही है ना, टोमिंडर रोज़गार भी और सेवा भी। तो देर किस बात की, अभी डाउनलोड कीजिए टोमिंडर ऐप।